साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पर। किसान साथियों, सोयाबीन की एक बहुत अच्छी किस्म के बारे में आज बताने जा रहे हैं। हालाँकि ये किस्म दो साल पहले विकसित हो चुकी है और बहुत सारे वीडियो और बहुत सारे ब्लॉग पे भी आपने इसके बारे में सुना होगा, लेकिन फिर भी मैं इसकी जो विशेषताएँ हैं वो आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। तो चाहे तो आप भी इसे लगा सकते हैं। कौन सी ये वैरायटी है, कितने दिनों में ये आती है, किस क्षेत्र के लिए ये अनुकूल है, तमाम जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। किसान साथियों, भारतीय वैज्ञानिकों ने सोयाबीन की सबसे अधिक उपज देने वाली और कीट प्रतिरोधी किस्म विकसित की है, जिसे Macs 1407 कहा जाता है, या बोले तो आप एम एस सी एस चौदह सौ सात भी बोल सकते हैं। और इसे विकसित किया है आगरकर अनुसंधान संस्थान पुणे ने, जिसमें सहयोग दिया है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली ने। इसकी विशेषताओं की बात करें तो किसान साथियों, किस तरह से इसको तैयार किया गया है, तो यह पारंपरिक क्रॉस ब्रीडिंग तकनीक का उपयोग करते हुए इस बीज को तैयार किया गया है, जो प्रति हेक्टेयर उनचालीस क्विंटल पैदावार दे सकता है। यह इसकी अधिकतम उपज क्षमता है और इस हिसाब से ये सबसे अधिक उपज देने वाली किस्म बन जाती है। इसमें 50 प्रतिशत पुष्प आने का जो औसत समय है वो बुआई से लगभग तैंतालीस दिनों में हो जाता है ऐसा। और बुआई की तारीख से यदि इसका परिपक्वता देखें, यानी इसकी टोटल उम्र कितनी है, तो इसको पकने में 104 दिन लगते हैं। इसमें सफ़ेद रंग के फूल, पीले बीज और काली हीलियम होती हैं। इसके बीजों में उन्नीस दशमलव आठ एक प्रतिशत तेल की मात्रा, इकतालीस प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा होती है और सबसे बड़ी बात इसकी अच्छी अंकुरण क्षमता है। इसके मोटे तने ज़मीन से ऊँची फली सात सेंटीमीटर, जो कि हार्वेस्टिंग के लिए बहुत ही उपयुक्त किस्म है। और फली का टूटने या चटकने का कोई सवाल ही नहीं है। और मैकेनिकल हार्वेस्टिंग यानी कि मशीन से कटाई के लिए यह बहुत ही अच्छी वैरायटी है। अब बात कर लेते हैं ये किस क्षेत्र के लिए अनुकूल है, तो किसान साथियों यह उत्तर पूर्व भारत की वर्षा आधारित स्थितियों के लिए उपयुक्त है, जिसमें असम, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तर पूर्वी राज्य की खेती के लिए यह उपयुक्त है। यह किस्म girdle beetle, leaf miner, leaf roller, stem fly, aphids, white fly और डिफोलिटर्स जैसे प्रमुख कीट पीड़कों के लिए भी प्रतिरोधी है। इसका बीज करीब 2022 से किसानों को अवेलेबल कराया है, यानी कि अभी पिछले वर्ष ही इसकी बुआई हुई है। तो किन क्षेत्रों में इसका बीज उपलब्ध होगा, जिन क्षेत्रों के लिए ये रिकमेंडेड की गई है, आप वहीं पर इसकी बुआई करें। यह बिना किसी उपज हानि के यदि बीस जून से पाँच जुलाई तक इसकी बुआई हो जाती है और वर्षा सामान्य होती है तो बहुत ही अच्छी वैरायटी है किसान साथियों।
क्योंकि मानसून की अनिश्चितताओं के लिए भी ये काफ़ी प्रतिरोधक क्षमता रखती है। यानी कि यदि थोड़ी कम बारिश होती है तो भी ये किस्म हो जाती है और थोड़ी अधिक बारिश हो जाए तो भी ये किस्म पैदा हो ही जाती है। तो किसान साथियों, यह थी शॉर्ट में जानकारी इस वेराइटी के बारे में। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगी। यदि आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। आप किस वैरायटी के बारे में जानना चाहते हैं उसका भी आप कमेंट में मेंशन करना। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक ख्याल रखिए आप अपना और अपने परिवार का। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।